हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। इस वीडियो में आप देख रहे हैं Singapore women versus Malaysia women के बीच जो कल टी ट्वेंटी सीरीज शुरू होने वाले हैं, उसका जो पहला मैच खेला जाने वाला है उसके match preview stats and analysis. तो यहाँ पर मैच के प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले आपको टेलीग्राम के बारे में एक बात बता देता हूँ कि गाइस, अगर आपको फाइनल टीम्स चाहिए तो आपको हमारा telegram channel ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि हम जो final teams toss update, pitch update सारे के सारे अपडेट्स देते हैं वो टेलीग्राम पर ही देते हैं। और साथ में टॉस के बाद लाइनअप के बाद जो टीम्स हम प्रोवाइड करते हैं वो टेलीग्राम पर ही देते हैं, स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के टीम्स। तो इसलिए अगर आपको भी वो टीम्स चाहिए जिसके साथ हम लगातार विनिंग कर रहा है, अभी तक सत्तर सौ प्लस लोगों ने हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वो लगातार विनिंग कर रहा है। अगर वो टीम सबको चाहिए तो अब आपको हमारा telegram channel अभी ज्वाइन करना पड़ेगा। तो अब जाइए टेलीग्राम पर जाकर target win fantasy लिख के सर्च कीजिए और हमारे ऑफिशियल चैनल 1.7 के प्लस स्कोर वाला वो चैनल आपको ज्वाइन कर लेना है। उसी के साथ अगर आपको लिंक चाहिए टेलीग्राम की तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, तो डिस्क्रिप्शन पर जाइए, लिंक पर क्लिक करके आप रीडायरेक्ट होकर हमारे चैनल पर आ जाओगे और वहाँ पर आपको सिर्फ ज्वाइन बटन पर क्लिक करना है, तो आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस, देर किस बात की, फाइनल टीम्स के लिए अभी के अभी हमारा telegram channel को ज्वाइन कीजिए। अब बात करें इस मैच की, कल शाम को पाँच बजे ये मैच खेला जाने वाला है इंडियन एसोसिएशन ग्राउंड सिंगापुर पर ये मैच होगा। क्लाउडी उधर रहने वाले हैं। अगर बारिश की कोई फर्दर न्यूज़ आए तो आपको टेलीग्राम पर बता दूंगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, बॉलिंग फ्रेंडली पिच रहने वाला है, एवरेज स्कोर बनता है 88। तो गाइस देखिए वेन्यू रिकॉर्ड्स, इस सीजन का वेन्यू रिकॉर्ड्स देख लीजिए, अभी तक कोई मैच नहीं खेला है तो इसलिए ये स्टेट्स आपको नहीं मिलेगी। और गाइस आज के मैच prediction के बारे में बात करें, सिंगापुर वोमेन की विनिंग चांसेस बनते हैं सिक्सटी परसेंट और जहाँ पर मलेशिया वोमेन की विनिंग चांसेस बनते हैं यहाँ पर फोर्टी परसेंट। तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर सिंगापुर वोमेन्स के फेवर में टीम बनाना चाहिए। तो गाइस मैच की प्रीव्यू तो ये हो गई। अभी हम बात करेंगे दोनों टीम के प्रॉबल प्लेइंग एक्साई और बैटिंग ऑर्डर के साथ, उसके साथ प्लेयर रिसेंट स्टैट्स भी आपको बताने वाला हूँ, जहाँ से आपको अंदाजा लगेगा कि आपके लिए small league grand league picks कौन कौन से प्लेयर रहने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं सिंगापुर वुमेन्स की। जी के दिव्या ओपनिंग कर सकते हैं साफिना महेश के साथ। और गाइस एक बात कि ये कोई फाइनल लाइनअप या फिर फाइनल बैटिंग ऑर्डर नहीं है, आपको सिर्फ अंदाज़ा लगाना है कि इनमें से कौन-कौन से प्लेयर अच्छे हैं या फिर अच्छे फॉर्म पर नहीं है। लेकिन फाइनल लाइनअप और फाइनल बैटिंग ऑर्डर आपको मिलेगी टॉस के बाद जब प्लेइंग एक्स आ जाएगा, तो वो अपडेट्स आपको कहाँ पर मिलेगी, हमारे telegram channel पर मिल जाएगी। तो गाइस देखिए जी के दिव्या ने लास्ट जो चार इनिंग्स खेले वहाँ पर जीरो चार पच्चीस सात उतना अच्छा रन स्कोर नहीं किए, लेकिन बॉलिंग की बात करें पाँच मैच पर बॉलिंग करके भी उतना ज़्यादा विकेट्स नहीं ले पाए, सिर्फ दो मैच पर एक और एक विकेट, टोटल दो विकेट निकाले। साफिना महेश ये भी ओपनिंग करते हैं, छः नौ उन्नीस छः और चार मैच पर बॉलिंग करके इन्होंने पाँच विकेट निकाला। तो बैटिंग में ना हो सके तो बॉलिंग से आपको कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। जो सफीना महेश है बहुत ही अच्छे प्लेयर। नंबर तीन पर आ सकते हैं वन डाउन रोशनी रमेश, पाँच चार छः और विकेट लेस गए बॉलिंग करके, तो ये आपके लिए उतना अच्छा ऑप्शन नहीं रहने वाला है। नंबर चार पर आएंगे जोहना पूर्णाकरण, एक प्रॉपर बॉलर है, लेकिन नंबर चार पर बैटिंग कर रहा है, क्योंकि देखिए बैटिंग भी अच्छे खासे करना जानते हैं। तो जीरो एक जीरो तो उतना अच्छा पिक अपने नहीं रहने वाला है। पीमी गुरु सिंह चौदह चार जीरो एक विकेट कीपर सेक्शन पर आपको मिलेगी, तो ये अच्छे प्लेयर है, इस मैच पर अच्छे इनिंग्स खेल सकते हैं। जय हुआ तान जीरो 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 तीन रन, बिल्कुल बेकार की है आपके लिए। वीरू कुमार चार पाँच अड़तीस सात जीरो दो जीरो विकेट। तो देखिए बैटिंग से बॉलिंग से दोनों साइड से आपको कंट्रीब्यूट कर सकते हैं कौन, वीनू कुमार। तो मेरे हिसाब से इसको थोड़ा सा ऊपर आना चाहिए, लेकिन अभी तक फाइनल बैटिंग ऑर्डर हमारे पास नहीं आए, तो हम कह नहीं सकते कि ये ऊपर आएगा कि नहीं। नंबर आठ पर खेलने वाले एक प्रॉपर बॉलर की जगह कौन है, चतुरानी अबेरत्ने। एक रन पाँच रन जीरो रन तीन रन और दो मैच पर बॉलिंग मिले इनको और जीरो और जीरो विकेट, तो विकेटलेस गए दो मैच पर ही लगातार। नंबर नौ की बात करें डवीना शर्मा जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट और जीरो विकेट, चार मैच पर बॉलिंग करके इन्होंने तीन विकेट निकाल लिया। और तो अभी देखिए इशिता शुक्ला नंबर दस पर जो रहने वाले हैं, तीन मैच पर बॉलिंग मिले इनको, जीरो विकेट जीरो विकेट और एक विकेट। तो इनके भी स्टैट्स उतना कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, तीन मैच पर बॉलिंग करके सिर्फ एक ही विकेट निकाल पाए। आड़ा भसीन इन्होंने तीन मैच पर बॉलिंग करे, दो विकेट जीरो विकेट और जीरो विकेट, मतलब तीन मैच पर बॉलिंग करके सिर्फ एक ही मैच में दो विकेट निकाल पाए, बाकी दो मैच में विकेटलेस गए। तो वैसे ही है कुछ स्टैट्स सारे प्लेयर्स की। अभी आप देख लीजिए सिंगापुर वुमेन्स की तरफ से कौन कौन से प्लेयर आपके लिए स्मॉल लीग पर मस्ट पिक रहने वाले हैं। तो जी के दिव्या हमारे तरफ से रहने वाले हैं, सफीना महेश, उसके साथ पीमी गुरु सिंह, विनू कुमार अबेरत्ने, डविनी शर्मा और इशिता शुक्ला। तो ये सात प्लेयर्स आपके लिए फिलहाल बहुत ही अच्छे पिक है। आप इनमें से चार पाँच छः सात जितने पिक्स आपको स्मॉल लीग की टीम पर चाहिए आप रख सकते हो। आपके लिए हर एक प्लेयर्स लगभग यहाँ पर अच्छा रहने वाले हैं। तो गाइस अभी हम दूसरे टीम के बारे में देखेंगे, मलेशिया वुमेन्स की तरफ से वन जूलिया ओपनिंग कर सकते हैं आइना अमीजा के साथ। वन जूलिया के बारे में बात करें, देखिए रिसेंट स्टैट्स लगभग अच्छा ही हम कह सकते हैं, क्योंकि देखिए इकतीस सात एक दस और बीस रन, जहाँ पर देखिए अस्सी से लेकर नब्बे तक एवरेज स्कोर बनना है, वहाँ पर तीस रन बनाना बहुत ही बड़ी बात है और इनकी एवरेज भी उतना ही है कुछ, तो इस मैच में अच्छा कर सकते हैं। तो आपके स्मॉल लीग की टीम पर मस्ट पिक रहना चाहिए। उसी के साथ देखिए जो ओपनिंग करेंगे आइना हमीजा जीरो जीरो अट्ठाईस, मतलब दो मैच पर लगातार टक पर आउट हुए, लेकिन उससे बाद उसके बाद अट्ठाईस रन बनाया और दो मैच पर बॉलिंग करके विकेटलेस गए। तो ये बड़ी बात नहीं है, लेकिन बड़ी बात यह है कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग मिल रहा है और ओपनिंग पर बैटिंग के साथ में बॉलिंग मिल रहा है, तो ये बहुत ही बड़ी बात है। विनीफ्रेड दुरई सिंघम बहुत ही बड़े पिक, साथ में कैप्टनसी भी करेंगे अपने टीम के लिए। उनतीस सात तिहत्तर छब्बीस जीरो दो जीरो जीरो एक जीरो, तो ये आपके लिए एक मस्ट भी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए अच्छे पिक इस मैच पर बनने वाले हैं। कौन, विनीफ्रेड दुरई सिंघम। नंबर चार पर आएंगे एल्सा हंटर, इनकी भी रिसेंट स्टार अच्छा है, बैटिंग में अच्छे टच पर दिखाई दे रहे थे लास्ट इनिंग लास्ट सीरीज में, चौंतीस सत्रह दस पंद्रह। मास एल्सिया आपके लिए ये भी बहुत ही बड़ी पिक और साथ में कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी अच्छी चॉइस। देखिए चौंतीस तैंतीस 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 सॉरी यहाँ पर चौंतीस, तैंतीस तैंतीस और तीन रन। साथ में देखिए लास्ट जो पाँच इनिंग्स खेले, पाँच इनिंग्स पर बॉलिंग करे, वहाँ पर पाँच मैच पर सिर्फ दो मैच पर एक एक करके टोटल दो विकेट निकाला, बाकी तीन मैच पर विकेट लेस गए। तो मास एल्सा भी आपके लिए एक अच्छे पिक बन सकते हैं, बैटिंग और बॉलिंग दोनों साइड से आपको कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इसको ओपनिंग पर आना चाहिए, इसकी जगह आइना हमीजा की जगह। लेकिन आइना हमीजा बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर रहे हैं, तो इसलिए इनकी ऑर्डर यहाँ पर ही रहने वाले हैं। इंतन जमा हिया था एक रन, एक रन, दो रन, अब इनको ड्रॉप कीजिए। नंबर सात पर आ सकते हैं आर्यना नासिया, एक प्रॉपर बॉलिंग ऑलराउंडर की जगह खेल रहा है, जीरो रन पाँच रन के साथ एक मैच पर लास्ट मैच पर बॉलिंग करे और एक विकेट निकाले। सासा आजमी पाँच मैच पर बॉलिंग करके एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट और जीरो विकेट, मतलब पाँच मैच पर बॉलिंग करे और पाँच मैच में चार विकेट निकाला टोटल, आ, वो भी तीन मैच में और दो मैच पर विकेट लेस गए। तो ये प्लेयर सबके लिए बॉलिंग सेक्शन पर एक अच्छा पिक रहने वाला है इस वाले मैच पर। और नंबर नौ पर जो प्लेयर्स आने वाले वो है निक नूर अटिएला, पाँच मैच पर बॉलिंग करके zero wicket, zero wicket, zero wicket, उसी के साथ दो विकेट और एक विकेट, मतलब तीन विकेट निकाला पाँच मैच पर बॉलिंग करके। नंबर दस पर आने वाले आइसिया एल्सिया फिरदौज, इन्होंने भी पाँच चार मैच पर बॉलिंग करे और दो विकेट निकाला। तो एक अच्छा खासा एवरेज भी आपके लिए बन सकता है इस वाले मैच पर। नंबर ग्यारह पर सबसे एंड में जो आएगा वो है जुमिका आजमी, पाँच मैच पर बॉलिंग मिली इनको, लेकिन सिर्फ एक ही विकेट निकाल पाए, बाकी चार मैच पर विकेट लेस गए। तो जुमिका आजमी उतना अच्छा ऑप्शन आपके लिए नहीं रहने वाला है, क्योंकि देखिए प्रॉपर बॉलर होके भी और बॉलिंग मिलने के बावजूद भी इनको विकेट नहीं मिल रहा है, तो अच्छे फॉर्म इनके पास नहीं है। तो गाइस अभी एक बार आप देख लीजिए मलेशिया वन की तरफ से कौन कौन से प्लेयर मस्ट पिक रहने वाले हैं इस मैच पर स्मॉल लीग में। वन जूलिया है, विनीफ्रेड दुरई सिंघम है, एल्सा हंटर है, मास एल्सिया है, सासा आजमी है, निक नूर अटियाला है और ये गई छः प्लेयर्स। तो ये छः प्लेयर में से आपको प्लेयर्स चूज़ करना पड़ेगा। तो गाइस अभी एक बार देख लीजिए स्मॉल लीग पर कौन कौन से प्लेयर मस्ट बी कैप्टन से वाइस के लिए डिफॉल्ट चॉइस रहने वाला है। जी के दिव्या, मास एल्सिया, विनीफ्रेड दुरई सिंघम, आइना हमीजिया, ये चार प्लेयर्स आपके लिए स्मॉल लीग पर बहुत ही बढ़िया चॉइस रहने वाला है स्मॉल लीग पर कैप्टन से वाइस चॉइस के लिए। ग्रैंड लीग चॉइसेस की एक बार बात कर लेते हैं। एल्सा हंटर, विनु कुमार, वन जूलिया, साफिना मास, तो ये चार प्लेयर में से आपको ग्रैंड लीग पर चॉइस करना पड़ेगा। आप इनमें से थोड़ा सा रिस्क लेकर कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना सकते हो, या फिर दो से तीन प्लेयर्स को ग्रैंड लीग पर अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाकर रोटेशन कर सकते हो प्लेयर्स को लेके। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्टार्स और analysis के बाद। अभी चलते हैं डेमो की तरफ, वहाँ पर हम नेक्स्ट स्मॉल लीग का डेमो टीम बनाकर आपको दिखाएंगे, लेकिन फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर, लिंक मिलेगी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में। तो आप डिस्क्रिप्शन पर अभी चले जाइए, वहाँ पर लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर हमने टॉस के बाद लाने के बाद फाइनल स्मॉल लीग की टीम के साथ साथ ग्रैंड लीग के टीम्स भी डाल देते हैं, जहाँ से ऐसा लेकर आप खुद के अच्छे अच्छे कॉम्बिनेशन बनाकर बीस कॉम्बिनेशन बनाकर ग्रैंड लीग ज्वाइन कर सकते हो और ढेर सारा विनिंग कर सकते हो। तो गाइस देर किस बात की, आप अभी हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। अब हम चलते हैं डेमो टीम बनाएंगे।
तो गाइस विकेट कीपरिंग सेक्शन पर आपको दो प्लेयर्स खेलते हुए देखने को मिल सकते हैं, एक है वन जूलिया, दूसरे है प्यूमी गुरुसिंघे। देखिए प्यूमी गुरुसिंघे आएंगे यहाँ पर नंबर पाँच पर, उसी के साथ वन जूलिया जो है वो आएंगे ओपनिंग में। तो आपके लिए ज़्यादा पोटेंशियल वाले प्लेयर है वन जूलिया, तो वो हमारे टीम पर भी यहाँ पर रहने वाले हैं वन जूलिया। बैटिंग सेक्शन की बात करें, आर रमेश, जे पूर्णाकरण आपके लिए उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है, अगर बॉलिंग करते तो अच्छे पोटेंशियल बनते हैं इनके पास। जे उर्वातान बेकर की फॉर्म पर है, आई जमाहिदिया अच्छे फॉर्म पर दिख रहे थे, उसके साथ एल से हंटर हमारे टीम पर रहने वाले हैं और आर वासिन या फिर सी अभयरत्न एक बॉलिंग की जगह आप ले सकते हो और बैटिंग के लिए आप इनको मत पिक कीजिए। ऑलराउंडर सेक्शन की बात कर लेते हैं, देखिए एस महेश, जी के दिव्या, एम एलसिया, डब्ल्यू दुरई सिंघम, चार टॉप चॉइस हमारे टीम पर रहने वाले हैं। आप चाहते हो यहाँ पर एस महेश की जगह विनू कुमार को ट्राई कर सकते हो, थोड़ा सा डिफरेंशियल होगा लेकिन अच्छे पिक बनेंगे। और अभी चलते हैं बॉलिंग सेक्शन की तरफ, ए फासिन, उसी के साथ आई रासिया और एस अजमी, तीन टॉप चॉइस हमारे टीम पर रहने वाले हैं। तो गाइस देखिए यहाँ पर हम एक चेंजेस करेंगे जो कि यहाँ पर एस अजमी को ड्रॉप करके आई शुक्ला को पिक करेंगे, क्योंकि आई शुक्ला रिसेंटली हर एक मैच में लगभग एक एक करके विकेट निकल रहा है। एस अजमी के साथ हम थोड़ा सा रिस्क ले रहे हैं, लेकिन अगर फाइनल टीम पर कोई चेंजेस होगा आपको टेलीग्राम पर कर दूंगा। अभी कैप्टन से वाइस कैप्टन के बारे में बात करें, जी के दिव्या पर safe captain, M Elsia safe vice captain रहने वाले हैं। आप शायद यहाँ पर दुराई सिंघम को भी ट्राई कर सकते हो, वो भी आपके लिए अच्छा पिक रहने वाले हैं। अभी सेव करके आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ और प्रीव्यू में थोड़ा सा ग्रैंड लीग के डिस्कस कर देंगे। वन जुलाई रहने वाला विकेट कीपर सेक्शन पर, तो इसी के लिए ही यहाँ पर छः पाँच का कॉम्बिनेशन बन गया है, नहीं तो हम जाना चाहते थे आ, सिंगापुर की तरफ से छः और मलेशिया की तरफ से पाँच के साथ, लेकिन कीपर हमारे हो गए हैं मलेशिया वन की तरफ से। और देखिए यहाँ पर आई जमा हिदाया, एल्सा हंटर, आर रमेश, ये तीन प्लेयर रहने वाले हैं बैटिंग सेक्शन में। और ऑलराउंडर्स की बात करें, एम एलिसिया, विनफेड दुराई सिंघम, जी के दिव्या, एस महेश, ये चार प्लेयर्स रहने वाले हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर। और बॉलिंग की बात करें, ए नासिया, इशिता शुक्ला और ए वासिन, आडा वासिन, ये तीन प्लेयर्स रहने वाले हैं बॉलिंग सेक्शन पर। और जो हमारा टीम का सेफ कैप्टन है वह जी के दिव्या, सेफ वाइस कैप्टन रहने वाले एम एलसिया। आप ग्रैंड लीग पर ट्राई कीजिए, Elsa Hunter, R Ramesh, I Jama Hidaya, one Julia, I Shukla, ये पांच प्लेयर के साथ ग्रैंड लीग पर ट्राई कर सकते हो अलग अलग कॉम्बिनेशन में। तो गाइस ये रहेगा आपके लिए स्मॉल लीग का डेमो टीम। फाइनल टीम आपको मिलेगी हमारे telegram channel पर टॉस के बाद लेने के बाद, तो आप अभी जाकर हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। साथ में अगर आप चैनल पर नए हो तो यहाँ पर बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले मिल जाए। और गाइस एक अच्छा सा टीम बनाए, अच्छा सा विनिंग कीजिए। Thank you so much, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।